आज साउथ फिल्मों का बोलबाला है और बॉलीवुड वाले साउथ की रीमेक्स में काम कर करके अपना करियर चला रहे हैं। अक्षय कुमार तो रीमेक्स के मामले में सबसे आगे हैं, जो ज़्यादातर साउथ की फिल्मों के रीमेक में ही काम कर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि साउथ के सबसे बड़े सुपरस्टार, जिन्हें उनके फैंस भगवान के बराबर मानते हैं, वो hindi फिल्मों के रीमेक्स में काम करके सुपरस्टार बने हैं। मैं बात कर रही हूँ रजनीकांत की। टाइम एंड अगेन रजनीकांत बता चुके हैं कि वो बॉलीवुड के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन के बड़े फैन हैं और अपनी स्टारडम का क्रेडिट अमिताभ बच्चन को ही देते हैं, क्योंकि जिस वक्त Rajinikanth back to back flops झेल रहे थे, जिस टाइम रजनीकांत का करियर खत्म होने की कगार पर आ गया था और वो सोच रहे थे कि film इंडस्ट्री छोड़ दूं या सुसाइड कर दूं, तब रजनीकांत ने अमिताभ की फिल्मों के रीमेक में काम करना शुरू किया और उन्हें सक्सेस मिलना शुरू हुई और ऐसी सक्सेस मिली कि आज तक रजनीकांत का स्टारडम कोई बीट नहीं कर पाया। इनफैक्ट तब उनके स्ट्रॉन्ग कॉम्पिटिटर कमल हसन माने जा रहे थे, उन्हें भी रजनीकांत ने पछाड़ दिया था। तो आज के इस एपिसोड में हम उन्हीं फिल्मों के बारे में बात करेंगे जो थी बॉलीवुड की, लेकिन बाद में उन फिल्मों को साउथ में रीमेक किया गया और उन फिल्मों से रजनीकांत सुपरस्टार बने। अमिताभ बच्चन की सुपरहिट film आई थी अमर अकबर एंथनी। साउथ में इस film को बनाया गया शंकर समीर एंड साइमन के नाम से। इस film में रजनीकांत ने काम किया था और जिस वक्त रजनीकांत एक फ्लॉप फिल्मों का दौर देख रहे थे तब ये film सुपरहिट हुई थी और इस film ने रजनीकांत को पैरों पर खड़ा कर दिया था। दूसरी film है अमिताभ बच्चन की film डॉन। डॉन तो खुद बॉलीवुड इंडस्ट्री की एक आइकॉनिक film है। इसी film को साउथ में बनाया गया था बिल्ला नाम से और उसमें रजनीकांत ने काम किया था। ये film सुपरहिट ब्लॉकबस्टर रही और इस film ने रजनीकांत को साउथ इंडस्ट्री का सबसे बड़ा स्टार बना दिया। कमल हसन को वो क्रॉस कर चुके थे इस film के बाद। इसके बाद अमिताभ बच्चन की film आई थी त्रिशूल। इस film को साउथ में श्री भरत के नाम से बनाया गया और साउथ में ये film सुपरहिट रही। अमिताभ बच्चन की खून पसीना film को शिव नाम से साउथ में बनाया गया और इस film का भी बॉक्स ऑफिस रिजल्ट अच्छा रहा। लावारिस को पनकरण और मर्द film को मावीरन नाम से बनाया गया। नमक हलाल को वेलेकरण और खुददार को पदिक धवन नाम से बनाया गया। इसके अलावा अमिताभ बच्चन की सुपरहिट film दीवार को साउथ में दी नाम से बनाया गया और इस film में भी रजनीकांत लीड रोल में थे। मजबूर को नान वजह वाइपन, इसके अलावा मजबूर को धर्म थलाइवन के नाम से बनाया गया। रजनीकांत अमिताभ के इतने बड़े फैन हैं और इसके साथ ही उन्हें मौका भी मिला अमिताभ बच्चन के साथ स्क्रीन शेयर करने का। अंधा कानून, हम और गिरफ्तार जैसी फिल्मों में उन्होंने बिग बी के साथ काम भी किया।